अस्सलाम वालेकुम this is Sumaira Tahir. I am corporate trainer, OD consultant and a motivational speaker. उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्लाह के फजल से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज का जो मेरा टॉपिक है वो है Freelook period. Insurance policy जब भी आप कोई लेते हैं उसमें एक Freelook period आपको दिया जाता है, जो कि किसी भी इंश्योरेंस कंपनी का जो रेगुलेटर होता है उसकी इंस्ट्रक्शन पे इंश्योरेंस कंपनी को पॉलिसी होल्डर को प्रोवाइड करना पड़ता है। इससे पहले कि चौदह दिन का ये पीरियड शुरू हो, उससे भी पहले एस की, जो कि insurance companies का रेगुलेटर है पाकिस्तान में, उसे insurance companies को उसने गाइडलाइन दी हुई है कि एक स्ट्रक्चर्ड टेलीफोनिक कॉल जो है हर पॉलिसी होल्डर के पास जानी चाहिए, जिसमें आप पॉलिसी होल्डर को बताएंगे उसका प्रीमियम कितना है, उसका सम अश्योर्ड कितना है, उसके बेनिफिट्स कितने हैं और क्या वो जो चीज़ उसने ली है उससे सेटिस्फाइड है या नहीं। अगर कस्टमर कह देता है कि मैं सेटिस्फाइड हूँ तो वेल एंड गुड, उसकी पॉलिसी जो है कंटिन्यू हो सकती है या अप्रूवल भेज दिया जाता है। अगर वो सेटिस्फाइड नहीं है तो वो वहाँ पे भी बता सकता है, जो भी उसको नुमाइंदा कंपनी की तरफ से कॉल कर रहा है कि नहीं जी ये चीज़ मेरे इल्म में नहीं है या मुझे नहीं बताई गई, एक वहाँ पे भी स्टॉप लग सकता है। फ़र्ज़ करें कस्टमर ने वहाँ पे हामी भर दी कि ठीक है ये वही चीज़ है जो मुझे बताई गई थी और वेल एंड गुड, उसको पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स रिसीव हो जाते हैं मेल में। अब ये जो Freelook period है ये उस दिन से स्टार्ट होता है जिस दिन उसको पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स कस्टमर को मेल में मिलते हैं, डाक में मिलते हैं, उस दिन से यह चौदह दिन का पीरियड शुरू होता है। ये इसलिए है कि कस्टमर ने जो पॉलिसी जो प्लान लिया था उसको अच्छी तरह से देख ले, चेक कर ले। अगर वो इस चीज़ से सेटिस्फाई नहीं है या उसे लग रहा है जो चीज़ उसको बताई गई थी ये पॉलिसी या प्लान उसके मुताबिक नहीं है, तो ये उसका राइट है कि वो इसको उन चौदह दिन के पीरियड में कैंसिल कर दे और कंपनी उसको उसकी फुल अमाउंट जो है वो रिफंड कर देती है जो उसने प्रीमियम की सूरत में अदा किया होता है। अब एक तो ये चीज़ हो गई। दूसरी आप चीज़ जो पॉइंट टू बी नोटेड वो ये है कि इस चौदह दिन का जो अरसा होता है, जो पॉलिसी होल्डर है वो फिर भी इन चौदह दिनों में भी कवर्ड है कि अगर उसको खुदा ना खास्ता कुछ हो गया तो उस सूरत में उसके बेनिफिशरी को उसका सम अश्योर्ड या फेस अमाउंट जो भी तय पाया गया होता है वो मिल जाता है। और एस की हदायत है कि कस्टमर को 30 दिन के अंदर अंदर उसकी जो भी अमाउंट है या प्रीमियम है वो इंश्योरेंस कंपनी को हर हाल में वापस कर देनी चाहिए।
एक तो ये चीज़ होगी। अब बात हो रही थी कि पूरे पैसे मिल जाएंगे, पूरे पैसे वापस मिल जाते हैं चौदह दिन में, बट कुछ कंपनीज में आ, ऐसा है कि अगर कोई कंपनी का मेडिकल एक्सपेंस किसी कस्टमर के ऊपर हुआ हुआ है तो वो एलिजिबल है कि वो डिडक्ट कर सकती है, but company to company depend करता है कि किस कंपनी, कौन सी कंपनी के क्या रूल्स एंड रेगुलेशन हैं। तो अगर मेडिकल आपका हुआ होगा वो अमाउंट डिडक्ट हो सकती है। अदरवाइज़ ये है कि आपको आपका पूरा पैसा जो है चौदह दिन के अंदर वापस मिल सकता है अगर आप उस चीज़ से सेटिस्फाइड नहीं है। इसके साथ ही मेरी वीडियो का इख्तिताम होता है। Thank you so much for watching me, liking my videos. आप लोगों के कमेंट्स का शुक्रिया, आपके सब्सक्रिप्शन का शुक्रिया। और जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। And I am always open for the suggestions in the comment box, or you can send me email on my personal email sumaira tahir nine at hotmail dot com. Allah Hafiz, bye bye, take care.